तो आज मैं आप लोग के साथ इस्टेंट पकोड़े की रेस्पी लेका हूँ जो कि इस अभी को पसंद आती है इसे बारिस के महिने में और सर्दियों में दोरों में आप बना के इसका आनंद ले सकते हैं तो मैंने यहां पर एक कटूरी उड़त की दाल भीग हुई दाल मैं यहां पिली है यह छिलके वाली दाल थी इसे मैंने गरम पानी में दो घंटे भीगो दिया अच्छे से फोल गई इसे मैं इसके छिलके अच्छे से निकाल करके दूल करके ले लिया है अब हम यहां पर डाल यहां पर मैंने टीखी ही नहीं किया हुआ है यहां पर सब्तिक्वर भी और अलदे टाल सकते हैं मुर्स्थि यसे ४र नहीं की जूख दो कर सकते हैं तो यहां पर चाजी के भी घुद्ध zwar नहीं यार्य लाल विर्ची लिया है और यहां पर जो है डाल देते हैं क्योंकि उड़त की दाल होती है गरिष्ट इससे इसका गरिष्ट पर खतम हो जाता है तो अब मैं इसे पीस लेती हूं तो यहां पर मेरी दाल अच्छा से पीस चुकी है मैंने अपर देखा आपने पानी एक बूद नहीं डाला हुआ था अगर आपको लगे कि एक बार मेरी दाल नहीं पिस पारे तो आप देवारा भी से चला करके पीस तकते हैं और इसके बाद मैंने यहां पे लिया अर्वी का पत्ता यह पत्ता मेरे गमले में उखा हुआ था आज सुबह में जब छोड़ने गई थी तो उपशत पे तब वहां पर मैंने देखा कि अर्वी का पत्ता निकला हुआ था तो मुझे तुदंत महां से लेके आए और दाल तुन्द भिगोया पकोड़े के लिए सारी त्यार नमक और एक चमर सर्श्दो का तेल डाल दिया है अगर आपको पास्चार मसाल नहीं तो आप यहां पर आमचुर पाउडर भी उच कर सकते हैं क्योंकि थोड़ा सा खट्टा यह हाथों में थोड़ा सा वह लगता ने इसका चुन्चुन करता है तो इसलिए मैंने यहां पर अगर आपको खट्टा नहीं पसंद है अपना करिए पर मुझे लगता है कि यहां पर जरूरत है उसके वाद मैंने ताल को यहां पर मिक्स कर दिया जैसे के जाल मैंने साइचे चीजा आपको दिखाई दिती और उसके बाद मैं यहां पर डाल देती हूं एक चमर जीरा सब्ते पर मैं वुणा पिसा जीरा यूज करती हुं इस हुँचे से मैंने ना पिसा जीरा ही इसमें पर इदर मैंने गई साओ करके कढ़ाई रख दिया तो यह घरम हो रहा है क्योंकि पकोड़े जो है उसरसो की तेल बी अच्छे लगते हैं तो यहां पर मैंने हलका सा पान तो यहां पर देखिए दीमे करके मैं इसे अलर पलट के पका लेती हूं तो इसका खलर बहुत ही अच्छा आया है और काफी क्रिस्पी और खरारी सी बनी हुई है तो यहां पर मैं दूसरा सिप्ट डाल देती हूं इसी तरीके से तो जितनी भी दो-तीन सिप्ट जो भी बनेग आप अब इसी तरीके से डाल के बनाती रहोंगी आई ओप की आप लोग को मेरी रेश्पी बहुत ज़स्यादा पसंद आती है आप लोग बहुती ही मन से देखते हैं इस ठुड़ा कम डालती हूं भी हूं मैं इसलिए मेरे जितने भी वीवर्स हैं थोड़ा कम देखते हैं जो मैं डालती ही नहीं तो क्या देखेंगे तो मैंने सोचा चली मैं आज आप लोग के साथ ये रेस्पी जरूर सेयर करूंगी अगर आप लोग को तुरन तुरन पकवड़े खाने के मन किये तो आप इस तरीके से बना करके खा सकते हैं तो यहां पर मैंने कर दी है प्लेटिंग और इसमें मैंने लिया हरी चटनी आम का अचार और मिर्ची का चार चली इसका करंच पर सुनाते हैं सुनी आप लोगोंने कितना क्रंची बना हुआ है और बहुत ही अंदर तक पच्छे से पका हुआ है तो इसे आप चाहिज जब खाएं सर्दियों में और वर्सात में जब भी आप इसका मौसम हूँ आप ऐसे बना के खा सकते हैं वीडियो हमारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा इस रस्पी को आप एक बार जरूर ट्राइ कीजिएगा बहुत ही जल्दी हो काफी एल्दी सी बनती है मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ इसे तरीके से रप्तर के लिए बाबाबा फ्रेंड